हेलो गाइस, तो वेलकम बैक। तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे अपना लेक्चर नंबर 22 जो AGRICULTURE AND ECONOMIC DEVELOPMENT का पार्ट बचा हुआ था वो इसमें हम कवर करने की कोशिश करेंगे। तो गाइस ये पहला पार्ट है, इसका अगला पार्ट भी आपको मिलेगा, उसे मिलेगा आपको role of industrialisation in economic development क्या होता है। तो गाइस देखते हैं AGRICULTURE का हमारे इसमें जो हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट है उसमें किस तरह का रोल होता है। तो गाइस सबसे पहले आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि AGRICULTURE होता क्या है, ठीक है। हम देखेंगे कि AGRICULTURE होता क्या है गाइस, जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। आज तक तो JKSSB में कभी ऐसा पूछा नहीं गया था, लेकिन ये किसी और एग्जाम का टॉपिक उठा उठा के यहाँ पे डाल दिया है। तो बैंकिंग में ये सब पूछा जाता था कि AGRICULTURE का रोल जो है इकोनॉमिक्स में क्या होता था वगैरह वगैरह, ठीक है। लेकिन अभी यहाँ पे पूछा गया है तो इसको हम कवर करने की कोशिश करेंगे। जैसे वहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाते थे उसी के बेस पर ये लेक्चर तैयार किया है। तो गाइज AGRICULTURE होता है क्या, उसके टाइप्स देखेंगे, कितने किस्म का AGRICULTURE होता है, कितने किस्म की फार्मिंग होता है। तो गाइज AGRICULTURE को डिस्क्राइब किया गया है क्रॉप्स को ग्रो करने की प्रैक्टिस होती है, ठीक है। उसके बाद जो एज अ फार्मर क्या करता है, who works as a farmer is in the agriculture industry. अब जो किसान जो फार्मिंग करता है, जो खेती बाड़ी करता है, जो क्रॉप्स को ग्रो करता है, ठीक है, तो वो उसको हम एग्री-, उसकी AGRICULTURE इंडस्ट्री बोलते हैं। तो लेटिन रूट जो है AGRICULTURE जो है ये निकला हुआ है लेटिन रूट से, एग्री से, ठीक है। एग्री का मतलब एग्री या फील्ड से, प्लस कल्ट्रा, कल्ट्रा मीन्स कल्टीवेशन, ठीक है, एग्रीकल्ट्रा। तो अब कल्टीवेशन जो है ये एक कल्टीवेटिंग क्या है, cultivating a piece of land, एक ज़मीन के टुकड़े को क्या करना, कल्टीवेट करना या उसमें प्लांटिंग करना या उसमें कुछ फूड के प्लांट्स को ग्रो करना, ठीक है, is largely what AGRICULTURE mean. यही AGRICULTURE का मीन्स है कि खेती बाड़ी करना, किसी भी ज़मीन के टुकड़े पे वहाँ पे कुछ लगाना। अब कुछ टाइप्स ऑफ फार्मिंग देखते हैं, कितने किस्म की फार्मिंग होती है। तो गाइस एरेबल फार्मिंग क्या होती है, तो एरेबल फार्मिंग में क्या होता है, यहाँ पे क्रॉप्स को, सिर्फ क्रॉप्स को ही ग्रो किया जाता है, ठीक है। किस क्लाइमेट में, वार्म क्लाइमेट में, ठीक है। गाइस ये क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं एग्जाम्स में, आपको भी पूछे जाने की संभावना बनती है यहाँ से इस टॉपिक से। तो इसको प्रे-, इसको प्रैक्टिस किया जाता है जेंटली, जो जहाँ पे स्लोप होता है या फ्लैट लैंड पे, ठीक है, विद डीप जहाँ पे और जहाँ पे फर्टाइल साइल होती है, सिर्फ यहाँ पे क्रॉप्स की जाती है एरेबल फार्मिंग में, वार्म क्लाइमेट में, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लैंड है कि ये ना ज़्यादा गीली होती है ना ज़्यादा सूखी होती है, ठीक है, ये भी इसकी एक इंपॉर्टेंस है। तो land ideal for growing crops, ये क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए एक अच्छी लैंड है, ठीक है। अब उसके बाद यूके में क्या होता है, इस टाइप की फार्मिंग को अडॉप्ट किया गया है in the east and south. UK में ईस्ट और साउथ में इस तरह की फार्मिंग वहाँ पे करी जाती है, एरेबल फार्मिंग, ठीक है।
उसके बाद है हमारे पास पेस्टोरल फार्मिंग। तो पेस्टोरल फार्मिंग क्या होती है? पेस्टोरल फार्मिंग एक क्या है, प्रैक्टिस है जिसमें हम क्या करते हैं, एनिमल्स को रियर करते हैं, ठीक है, एनिमल्स को रखते हैं, ठीक है। तो only in the cold and wet climate, सिर्फ किसमें, जो कोल्ड और वेट क्लाइमेट होता है, ठीक है, जहाँ पे हम क्रॉप्स को ग्रो नहीं कर सकते हैं, ठीक है, जहाँ पे ठंडी जगह होती है वहाँ पे क्रॉप्स नहीं बन सकती हैं, तो वहाँ पे पेस्टोरल फार्मिंग होती है, ठीक है, जानवरों को वहाँ पे पाला जाता है। तो यहाँ पर क्या होता है, जो ज़मीन होती है वो स्टीप्स होती है, बहुत बहुत ढलवान में होती है, ठीक है। अब देखो ढलवान में है तो सारा जो इसमें जो न्यूट्रिएंट्स होंगे जो इस साइल में, वो सब क्या हो जाएंगे, वो वाश हो जाएंगे, नीचे चले जाएंगे, ठीक है। और जो ये पुअर साइल होती है ये हमारी मशीनरी को प्रोवाइड मतलब कि सपोर्ट नहीं कर सकती है और ना ही ये क्या करती है, न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करती है हमारी क्रॉप्स को, जिससे वो न्यूट्रिएंट हमारे बन सके। सिर्फ यहाँ पे हैदर एंड ग्रासेस जो है यहाँ पे ग्रो हो सकते हैं, ठीक है, इसका इस किस्म की लैंड में। उसके बाद है हमारे पास मिक्स्ड फार्मिंग। तो मिक्स्ड फार्मिंग में क्या होता है, यहाँ पे क्रॉप्स भी रखी जाती है और यहाँ पे रेयरिंग ऑफ एनिमल्स को भी रखा जाता है, ठीक है, उसी ज़मीन के टुकड़े पे। तो दो टाइप की फार्मिंग जो होती है, पेस्टोरल एंड एरेबल, वो सपोर्ट करती है किसी, और यहाँ पे फार्म को भी जो हमारी यील्ड निकलती है फार्म में उसको भी क्या करता है, इंक्रीज करता है। तो इस टाइप की फार्मिंग क्या, इस, इस टाइप की फार्मिंग से क्या होता है, जो हमारा लॉस जो होता है पूर वेदर क्लाइमेटिक कंडीशन के द्वारा वो कम हो जाता है। देखो पूर वेदर क्लाइमेटिक कंडीशन किस तरह से होंगी, जब हमारी गर्मी होगी, ठीक है, या जब, हाँ देखो जब हमारी गर्मी होगी, जब ज़्यादा हॉट होगा यहाँ पे, ठीक है, उस वक्त से भी जब उससे जो ज़मीन का नुकसान हो जाएगा, जो हमने फसल लगाई होगी वो सूख जाएगी, उससे भी हमें बचाता है। और जो दूसरी वेदर कंडीशन है, अगर क्या बोलते हैं ज़्यादा कोल्ड होगा तो यहाँ पे रेन जब आएंगी, फ्लड्स वगैरह जब आएंगे, उस टाइप की फार्मिंग से भी हमें, उस रिस्क से भी हम इस किस्म की फार्मिंग में बच सकते हैं। जैसे कि अगर हमारी क्रॉप्स जो है वो अच्छी, अच्छा मतलब अच्छी नहीं बन रही हैं, तो इसी फॉर्म में क्या होता है, एनिमल जो होते हैं वो अच्छा सोर्स होते हैं फूड एंड मनी का, ठीक है। चलते हैं अगले वाली फार्मिंग जो है सबसिस्टेंस फार्मिंग। सबसिस्टेंस फार्मिंग क्या होता है, ऐसी प्रैक्टिस होती है, इसमें भी क्रॉप्स को ग्रो करा जाता है और एनिमल्स को रियर करा जाता है, किसके लिए, पर्सनल यूज के लिए। याद रखना कि पर्सनल यूज के लिए, अपने गुजर बसर के लिए, पर्सनल यूज के लिए यहाँ पे यूज किया जाता है उनको। तो ये किसी स्मॉल स्केल जो होती है हमारी, ठीक है, small scale with the focus of farmers family, सिर्फ फार्मर के अपनी फैमिली को देखता है, ठीक है, उसको छोटी सी ज़मीन पे भी इस काम को कर सकता है। तो ये labour intense intensive in terms of man power, इसमें सिर्फ आदमी अपना खुद ही अपने जो हल वगैरह जो होता है उससे काम करता है। अब यहाँ पे लिटिल या बहुत कम मशीनरी का यूज होता है, यहाँ पे यहाँ पे मशीनरी या टेक्नोलॉजी कोई भी यूज़ नहीं होती है। सबसिस्टेंस फार्मर जो होते हैं वो सेल्फ सफिशिएंट होते हैं और determined to be self sufficient, ठीक है। इसके बाद हमारा अगला कमर्शियल फार्मिंग। तो कमर्शियल फार्मिंग क्या होती है, ये की जाती है, इसको प्रैक्टिस किया जाता है किस पर्पज़ के लिए, प्रॉफिट को करने के लिए। कमर्शियल से समझते हैं कि कमर्शियल जो होता है इसको प्रॉफिट के लिए इसको यूज़ करेंगे।
इसमें क्या होता है, इस किस्म की फार्मिंग में भी होता है कि जानवरों को भी इसमें पाला जाता है और क्रॉप्स को भी ग्रो करा जाता है लार्ज स्केल पे, ठीक है। किसके लिए? तो हमारी जो प्रोडक्शन और प्रॉफिट है उसको इंक्रीज करने के लिए यहाँ पे जानवरों को भी रखा जाता है और क्रॉप्स को भी उगाया जाता है। टेक्नोलॉजी और मशीनरी जो है यहाँ पे यूज़ होती है, ठीक है। और कुछ वर्कर जो होते हैं उनको यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है, उनको भी काम पे लगाया जाता है, ठीक है। तो जिससे कि ज़्यादा हमारा यील्ड निकले, ज़्यादा हमारा प्रोडक्शन हो, वो ज़्यादा प्रॉफिट हो। इस टाइप की फार्मिंग जो है इस अक्सर में क्या होता है, मोनोकल्चर, इसमें एक ही कल्चर लगाया जाता है। मोनोकल्चर क्या होता है, मतलब कि सिंगल या the growing of single type of cash crop, ठीक है। सिंगल टाइप की कैश क्रॉप यहाँ पे लगाई जाती है, जैसे कि फ्लावर्स लगाए जाएंगे या कॉफ़ी लगाई जाएगी। कैश क्रॉप्स क्या होगा, कैश क्रॉप क्या होती है, वो कैश क्रॉप वो क्रॉप होती है जिसको बेच के हमारे पास क्या आता है, अच्छा खासा पैसा आ जाता है, ठीक है। फिर है हमारे पास यहाँ पे अगले किस्म की फार्मिंग जो है एक्सटेंसिव एंड इंटेंसिव फार्मिंग। तो एक्सटेंसिव एंड इंटेंसिव फार्मिंग क्या होती है, एक्सटेंसिव फार्मिंग या कल्टीवेशन, जिसको कल्टीवेशन भी बोलते हैं, इसमें क्या इन्वॉल्व होता है, land tillage with an aim of increasing output. यहाँ पे खाली अपने आउटपुट को हमें बढ़ाना होता है, ठीक है। इनपुट हमें कम लगाना है और ज़्यादा आउटपुट वहाँ से निकालना है, उसको बोलते हैं एक्सटेंसिव एंड इंटेंसिव फार्मिंग। इसके, इसमें क्या होता है, फार्मर क्या करता है, इसमें अपने जो उसका, उसका लैंड का साइज़ है कल्टीवेशन के लिए उसको इंक्रीज़ कर देता है और उसकी जो यील्ड निकलती है वहाँ से, जो उसका यहाँ से फसल निकलती है, ठीक है, दूसरे फैक्टर को चेंज करने के बगैर, जैसे कि यहाँ पे ज़्यादा पानी, पानी का भी सेम वही रहेगा, ठीक है, इसमें क्या हो जाएगा कि ज़्यादा उसकी यील्ड निकलेगी। दूसरे साइड हम क्या कह सकते हैं, दूसरी, दूसरी साइड हम कह सकते हैं कि इंटेंसिव फार्मिंग जो होती है उसमें क्या होता है, अपनी कैपिटल को हमने इंक्रीज़ कर देना है, लेबर को इंक्रीज़ कर देना है, उसी पीस ऑफ लैंड पे हमने ज़्यादा मेहनत करनी है, ठीक है, जिससे कि हमारे जो यील्ड है, जो हमारा फसल है, वो भी हमें ज़्यादा निकले। इसके बाद अगर नोमैडिक फार्मिंग क्या होती है, तो नोमैडिक फार्मिंग में क्या है, इसमें फार्मर्स इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है, वो अपने एनिमल्स को लेके एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं in search of pasture and water, पानी की। और आपने तो देखा होगा जो हमारे बकरवाल सोकाल्ड जिन्हें हम कहते हैं, वो पेस्टोरल फार्मिंग होती है, वो नोमैडिक, सॉरी, वो क्या होती है, वो नोमैडिक फार्मिंग होती है। वो एक जगह से दूसरी जगह देखते हैं कहाँ पे उनको खुले मैदान मिले, चरागाहें मिले, जहाँ पे अपने माल मवेशी को पाल सके, वो भी एक होती है नोमैडिक फार्मिंग, ठीक है। इट इज सिमिलर टू, ये पेस्टोरल फार्मिंग से ही सिमिलर होती है और ऑफन ये कहाँ पे एरिड और semi arid, semi arid areas में प्रैक्टिस करी जाती है। इसके बाद है गाइज हमारे पास सेडेंटरी फार्मिंग। तो सेडेंटरी फार्मिंग क्या होती है, सेडेंटरी फार्मिंग में क्या होता है, involve tilling the same piece of land for many years. तो मतलब उसी पीस ऑफ लैंड को क्या किया जाता है, बहुत ज़्यादा देर तक उसको टिल किया जाता है, बहुत ज़्यादा देर तक उसको लगाया जाता है, उसी पे फसल को उगाया जाता है, ठीक है। अनलाइक नोमैडिक फार्मिंग की तरह नहीं होता है कि land is use permanently for growing crops and rearing animal. तो लैंड को ही क्रॉप्स उगाने के लिए या एनिमल्स को रियर करने के लिए वहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। इसकी ओरिजिन के साथ साथ in the American and Eurasia, Eurasia क्या होता है, देखो ऐसा लैंड मास, एक ऐसा लैंड मास है, ठीक है, जो कंबाइन है, इस साइड से हमारा यूरोप है और इस साइड से हमारा रशिया है, ठीक है, यानी कि हमारा एशिया है, रशिया का हिस्सा है वो, एशिया है। तो ये लैंड जो कंबाइन है उसे हम कहते हैं यूरेशिया। तो इसकी ओरिजिन हुई थी कहाँ पे? अमेरिकाज में और यूरेशिया में हुई थी। The practice is believe to have started, ये प्रैक्टिस कब शुरू हुई थी? सेडेंट्री फार्मिंग की दस हज़ार टेन थाउजेंड बी सी में हुई थी। तो गाइस देखिए एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको बता दूँ कि जैसे ये हमारा रशिया है, ठीक है, एरिया में सबसे ज़्यादा यही है, और इस साइड पे हमारा यूरोप आ जाता है। तो यूरोप से रशिया को अलग क्या क्या चीज़ करती है, वो है गाइज यूराल माउंटेन। क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपको। तो यूराल माउंटेन्स हैं जो रशिया को यूरोप से अलग करते हैं, ठीक है। और जो ये वाला हिस्सा जो आता है जिसमें आधा रशिया और आधा यूरोप आता है उसे हम कहते हैं यूरेशिया, ठीक है, यूरेशिया। फिर है गाइस एक साइड तो छूट गई है, वहाँ पे मैंने लिखी नहीं है। तो गाइस एक होती है हमारे पास शिफ्टिंग कल्टीवेशन, ठीक है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन इसे याद रखिएगा। शिफ्टिंग कल्टीवेशन क्या होती है, इसमें एक ज़मीन का टुकड़ा उसे साफ किया जाता है, ठीक है, फॉरेस्ट का ज़मीन का टुकड़ा होता है उसे साफ किया जाता है, और जब तक उसमें क्या है, जब तक हम कहेंगे जान है <laughs> जान नहीं बल्कि इसमें क्या है, जब तक कि वहाँ पे क्या है अच्छी ज़मीन फर्टाइल है तब तक उसको लगाया जाएगा। जब उसमें फर्टिलिटी ख़त्म हो जाएगी उसको उस ज़मीन को छोड़ के फिर दूसरी ज़मीन का टुकड़ा इस तरह से साफ़ किया जाएगा, यहाँ पे फसल लगाई जाएगी, जब तक इसमें भी क्या फर्टिलिटी है इसको भी लगाया जाएगा, उसके बाद इसको भी छोड़कर दूसरी ज़मीन चला जाएगा, इसको बोलते हैं शिफ्टिंग कल्टीवेशन, ठीक है। और शिफ्टिंग कल्टीवेशन को दूसरा नाम जो है गाइस झूम कल्टीवेशन भी कहा जाता है, ठीक है। अब हम और आगे एक चीज़ देखते हैं, कुछ फैक्ट्स देखते हैं हम AGRICULTURE के बारे में। तो आपको याद रखना है कि जो टोटल AGRICULTURE लैंड जो इस दुनिया में वो कितनी है, सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है। जैसे कि हंड्रेड परसेंट लैंड होती है ना, हंड्रेड परसेंट लैंड में से सेवन पॉइंट फाइव परसेंट जो है टोटल AGRICULTURE लैंड है इसको दुनिया में। फैक्ट पूछे जा सकते हैं आपको। Fifty four percent total AGRICULTURE based population. अब टोटल जो है फिफ्टी फोर परसेंट लोग हैं पूरी दुनिया में, जो क्या है फिफ्टी फोर परसेंट पॉपुलेशन है जो AGRICULTURE के साथ जुड़ी हुई है। तो गाइज पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा हाईएस्ट कहाँ पे है जो AGRICULTURE के साथ जुड़ी हुई है, पिछड़ी हुई? तो गाइज मलावी अफ्रीका में एक कंट्री है, ठीक है, जहाँ पे नाइन्टी टू परसेंट जो पॉपुलेशन है वो सिर्फ AGRICULTURE में ही जुड़ी हुई है। उसके बाद यूके यूनाइटेड किंगडम जो है, जहाँ पे सबसे कम पॉपुलेशन जो है, लीस्ट पॉपुलेशन कहाँ की जुड़ी हुई है, एसोसिएट है किसके साथ, AGRICULTURE के साथ, वही यूनाइटेड किंगडम की, ठीक है। उसके बाद इंडिया में आप ये फैक्ट जान लीजिएगा कि सिक्सटी फोर परसेंट पॉपुलेशन जो है इंडिया की वो भी जुड़ी हुई है किसके साथ, AGRICULTURE के साथ, लेकिन उतना यील्ड हमारा यहाँ पे नहीं होता है, सिर्फ फोर परसेंट कंट्रीब्यूशन करता है इंडिया में जीडीपी को, ठीक है।
गाइस चलते हैं आगे, कुछ रेवोल्यूशंस के बारे में जानते हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और पूछे भी गए हैं, ठीक है। गाइस पहला है आपका ग्रीन रेवोल्यूशन। इसमें क्या करवाऊंगा मैं, ग्रीन रेवोल्यूशन, रेवोल्यूशन देखेंगे कौन सा है, तो किस फील्ड से जुड़ा हुआ है, फादर कौन है इस रेवोल्यूशन का और उसका पीरियड क्या रहा है। तो गाइस देखो रेवोल्यूशन क्या होता है, जब हमारे, हमारे यहाँ क्या होता है, हमारे यहाँ हमारे इंडिया में क्या होता है, जब किसी हमारा यील्ड जो है वो कम हो जाता है, हमारा अच्छा खासा फसल में नहीं आता है, हमारे क्रॉप अच्छे नहीं बनते हैं, उसको, उसको बढ़ाने के लिए, उसकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए, उसकी यील्ड को बढ़ाने के लिए एक रेवोल्यूशन लाया जाता है। तो ग्रीन रेवोल्यूशन लाया गया नाइनटी सिक्स, नाइनटीन सिक्सटी सेवन में, ठीक है। किससे रिलेटेड था? AGRICULTURE से रिलेटेड था, फसल से रिलेटेड था। तो इसके फादर जो हैं इंडिया में है वो एम एस स्वामीनाथन है, ठीक है। ये क्वेश्चन पहले भी JKSSB में पूछा गया था, जब टीचर का एग्जाम था कहीं पे, वहाँ पे इस क्वेश्चन को पूछा गया था कि फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन कौन है। तो गाइस वो है एम एस स्वामीनाथन। तो इसका जो, अ, अगर हम वर्ल्ड में देखें तो ग्रीन रेवोल्यूशन का फादर किसे कहा जाता है वो गाइज आप लिख लीजिए, मैंने यहाँ पे नहीं लिखा है, आप लिख लीजिए नॉर्मन बोरलॉन्ग, ठीक है, एल ओ यू एन जी, ये स्पेलिंग आप लिख लीजिए। तो ये है, अगर आपको पूछा जाए कि इंडिया में फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन कौन है तो गाइज वो है एम एस स्वामीनाथन। अगर वर्ल्ड का पूछा जाए तो नॉर्मन बोरलॉन्ग आप लिख लीजिएगा। उसके बाद वाइट रेवोल्यूशन या ऑपरेशन फ्लड भी इसे कहा जाता है। मिल्क या डेयरी प्रोडक्ट जब क्या हुआ था नाइनटीन सेवेंटीज़ में क्या हो गया, जब यहाँ पे हमारा मिल्क जो है वो कम हो गया पूरे वर्ल्ड में, एक रेवोल्यूशन चलाया गया ऑपरेशन फ्लड जिसे कहते हैं या वाइट रेवोल्यूशन भी कहते हैं। तो उसके फादर किसको कहा जाता है, वर्गीज कुरियन, ठीक है। नाइनटीन सेवेंटीज, नाइनटीन सिक्सटी सिक्स तक, नाइनटीन नाइन्टी सिक्स तक ये रेवोल्यूशन चला है। उसके बाद ब्लू रेवोल्यूशन आया यहाँ पे। तो ब्लू रेवोल्यूशन किससे आप समझ सकते हैं कि एक्वाकल्चर से ये होगा, तो जैसे कि ब्लू फिश या पानी से रिलेटेड ये होगा। तो उसके फादर किसको कहा जाता है, डॉक्टर अरुण कृष्णन, 1973 से 2002 तक ये चला है। उसके बाद गोल्डन रेवोल्यूशन, तो गोल्डन रेवोल्यूशन समझ सकते हैं आप, गोल्डन का कलर किसका होता है, फ्रूट्स, हनी एंड हॉर्टिकल्चर, ठीक है। इसके जो फादर हैं वो कौन है, निरपाक टूतेज, 1991 से 2003 तक चला ये। उसके बाद गाइज ये पूछा जाएगा आपको कि सिल्वर रेवोल्यूशन किससे, किस फील्ड से जुड़ा हुआ है और इसका फादर वगैरह भी पूछा जा सकता है आपको। तो सिल्वर रेवोल्यूशन जो है गाइज ये एग्स के साथ जुड़ा हुआ है और इसके फादर जो है वो इंदिरा गांधी हैं। अब ये कहोगे कि ये, ये तो इसकी मदर हो जाएगी, लेकिन गाइज कहा जाता है फादर ही, ठीक है। तो दो, दो हज़ार में ये हुआ था। उसके बाद येलो रेवोल्यूशन जो है ये कब आया था, 1986 से 1990 तक चला ये। ये किसके रिलेटेड था, ऑयल सीड्स के रिलेटेड, ठीक है। इसके फादर किसको कहा जाता है, सैम पिट्रोडा को। उसके बाद गाइस हमारे पास पिंक रेवोल्यूशन है, तो पिंक रेवोल्यूशन किसके, उसके किसके लिए चलाया गया था, फार्मास्यूटिकल्स या प्रॉन्स या ऑनियंस के लिए चलाया गया था। इसके फादर किसको कहा जाता है, इसका फादर कहा जाता है दुर्गेश पाटिल, ठीक है, दुर्गेश पाटिल नाइनटीन सेवेंटीज़ में ये चलाया गया था। उसके बाद गाइस ब्राउन रेवोल्यूशन है, तो ब्राउन रेवोल्यूशन चलाई गई थी लेदर के लिए या कोको के लिए, हरिलाल, हिरलाल चौधरी, इसका टाइमिंग का कुछ पता नहीं है, ठीक है। रेड रेवोल्यूशन जो है मीट के साथ शुरू की गई थी, रेड से समझ सकते हैं रेड मीट होता है, टोमेटो भी होता है। इसके ये इसके फादर किसको जाता है विशाल तिवारी, आपको ये याद रखना है। गोल्डन फाइबर रेवोल्यूशन, तो गोल्डन फाइबर रेवोल्यूशन जो है वो किसने चलाया है, किसके रिलेटेड था, वो जूट के रिलेटेड था। और गाइज इंडिया जो है जूट का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर भी है, ठीक है, इनके फादर का पता नहीं है। तो गाइज और आगे जो और भी रेवोल्यूशन जैसे कि एवरग्रीन रेवोल्यूशन ये चलाई गई थी, ओवरऑल प्रोडक्शन थी जितनी AGRICULTURE की उसके रिलेटेड, ठीक है। इसके फादर कहा जाता है एम एस स्वामीनाथन को, एवरग्रीन हो या ग्रीन रेवोल्यूशन हो। ब्लैक रेवोल्यूशन पेट्रोलियम के रिलेटेड है, ब्लैक पेट्रोलियम होता है। सिल्वर फाइबर रेवोल्यूशन कॉटन के रिलेटेड है। राउंड रेवोल्यूशन यानी कि गोल रेवोल्यूशन पोटैटो गोल होता है, ठीक है। प्रोटीन रेवोल्यूशन जो है AGRICULTURE हायर प्रोडक्शन के रिलेटेड है, इसको किया स्टार्ट किसने किया है, हमारा जो, हमारे जो नरेंद्र मोदी हैं उन्होंने इसको स्टार्ट किया था, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं। उसके बाद ग्रे रेवोल्यूशन जो है ये फर्टिलाइज़र से जुड़ा हुआ है, ठीक है गाइज। तो ये है हमारे इंपॉर्टेंट ग्रीन रेवोल्यूशन जो, सॉरी ग्रीन रेवोल्यूशन नहीं, इंपॉर्टेंट रेवोल्यूशंस हैं जो आपको याद रखने हैं, जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और पूछे भी जाएंगे, नो डाउट इसमें कि नहीं पूछे जाएंगे गाइज। ये यहीं पे अपना लेक्चर हम ख़त्म करते हैं। तो गाइज इसका अगला लेक्चर आपको जल्दी ही मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद वीडियो यहाँ पे ख़त्म करते हैं guys. Thank you, God bless you all. मिलते हैं अगली वाली वीडियो में।